दोस्तो आज हम 1962 के भारत चीन यूद के हीरो जस्वन सिंग रावत के बारे में बात करने जा रहे हैं ये वही जस्वन सिंग रावत हैं जिनोंने अकेले 72 घंटा तक चीनी सैनिकों का सामना किया था और 300 से अधिक चीनी सैनिकों को मार गिराया और उनके हाथों ना मर कर खुद को गोली मार अपने प्रांट त्याग दिये थे और जब ये बात चीनी सैनिकों को पता चली कि वह तीन दिन से एक ही सिपाई से लड़ रहे हैं तो गुसे में चीनी कमांडर जस्वन सिंग का सिर काट कर साथ ले गए थे और जब युद विराम की गोशना हुई तब चीनी कमांडर ने उनके बाहदरी को देखते हुए इज़त से उनका सिर भी वापिस किया और जस्वन सिंग रावत की प्रतिमा भी भारती सेनों को बहिट की थी और आपको जानकर हैरानी होगी लेकिन जस्वन सिंग रावत अकेले ऐसे शहीद हैं जिनकी शहादत के बाद भी नियमित प्रोमोशन जारी है